दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको incoming calls के 5 secret tricks के बारे में बताने वाला हूं जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आपके पास incoming calls तो जरूर आते होंगे। अब आप incoming calls पर Call announcer को इनेबल कर सकते हो, Call announcer को सेट कर सकते हो। जब भी आपके पास कोई भी कॉल आएगा दोस्तों, आपका फोन उस व्यक्ति का नाम लेकर आपको बताएगा जो कॉल कर रहा होगा। ठीक है, पहला ट्रिक यह है। इसके बाद दोस्तों आप incoming calls के background को चेंज कर सकते हो। background में आप अपना फोटो सेट कर सकते हो, वॉलपेपर सेट कर सकते हो। जब भी आपके पास कॉल आएगा background में आपको फोटो दिखेगा। आप कॉल के बटन स्टाइल को भी चेंज कर सकते हो। हमारे पास कॉल आता है तो हमें एंड्रॉइड का बटन स्टाइल देखने को मिलता है। दोस्तों, अब आप एंड्रॉइड की जगह पर आईफोन का बटन स्टाइल सेट कर सकते हो। अपने incoming calls को आप आईफोन की तरह स्लाइड करके रिसीव कर सकते हो। इस तरह के काफी सारे फीचर्स के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये जरूर बताना कि आप किस कंपनी का फोन यूज करते हो, जिससे मुझे ये पता चलेगा कि आखिर जो मेरे व्यूवर्स हैं वो किस कंपनी का फोन सबसे ज्यादा यूज करते हैं, जिससे उस फोन से रिलेटेड मैं आपको ज्यादा से ज्यादा वीडियो दे पाऊं। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अब चलिए मैं आपको incoming calls के सीक्रेट फीचर्स के बारे में बताता हूं। ठीक है, आपको सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करना है। आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहां पर सर्च करना है आई कॉल स्क्रीन। ठीक है, आपको यहां पर आई कॉल स्क्रीन सर्च करना है। यहां से आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, इस एप्लीकेशन से आप अपने फोन के डायलर को चेंज कर सकते हो। एंड्रॉइड के डायलर को हटाकर आईफोन का डायलर सेट कर सकते हो। ठीक है, साथ में आप incoming calls को कस्टमाइज कर सकते हो, background को चेंज कर सकते हो, Call announcer को इनेबल कर सकते हो, background में आप अपना फोटो सेट कर सकते हो। इस तरह के काफी सारे काम आप इस एप्लीकेशन से कर सकते हो। ओके, तो एप्लीकेशन हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको करना क्या है, अपने फोन के पुराने डायलर को रिमूव करना है। ठीक है, आपको यहां से इस तरह डायलर को रिमूव कर देना है। ओके, डायलर को रिमूव करने के बाद आपको इस एप्लीकेशन को यहां पर लाकर सेट कर देना है। अब आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको कुछ सेकंड वेट करना है। ठीक है, कुछ सेकंड आपको वेट करना होगा। अब इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको कुछ परमिशन भी अलाउ करने होंगे। आपको एरो पर टैप करना है, इस तरह आपको एरो पर टैप करते जाना है। अब आपको एक ऑप्शन मिलेगा लेट्स डू इट, आपको इस पर टैप करना है। अब आपको इस एप्लीकेशन को डिफॉल्ट पर सेट कर देना है। अगर आप एप्लीकेशन को डिफॉल्ट पर सेट नहीं करोगे, एप्लीकेशन आपके फोन में काम नहीं करेगा। ठीक है, आपको सेट एज डिफॉल्ट करना है। अब आपको ओके पर टैप करना है, इसका जो सेटअप है कंप्लीट हो जाएगा। आपको ओके पर टैप करना है।
आपको एक दो एड्स भी देखने को मिलेंगे। दोस्तों अब आपको यहां पर आईफोन का डायलर देखने को मिलेगा, ठीक है, जो कि देखने में काफी ज्यादा स्टाइलिश लगता है, अट्रैक्टिव लगता है, ठीक है। आप देख सकते हो हमें आईफोन का डायलर देखने को मिल रहा है। आप अपने एंड्रॉयड फोन में आईफोन का डायलर यूज कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपको यहां पर जो कॉन्टैक्ट मिलेगा ये भी आईफोन का मिलेगा, ओके। अब दोस्तों आपको यहां पर एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे आपको यहां पर नीचे काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है, काफी सारे फीचर्स मिलेंगे, ओके। दोस्तों आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा चेंज वॉलपेपर, ठीक है, आपको इस पर टैप करना है, आपको ग्रांट परमिशन करना है, ठीक है, परमिशन को अलाउ कर देना है। अब आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा चूज फ्रॉम गैलरी, ठीक है, आपको इस पर टैप करना है, उस फोटो को सेलेक्ट करना है जिसको आप incoming calls के background में सेट करना चाहते हो, ठीक है, आपको इस पर टैप करना है, आपको फोटो सेलेक्ट करना है, ठीक है, जिस भी फोटो को आप incoming calls के background में सेट करना चाहते हो आपको उस फोटो को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो हमने फोटो को सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको ओके पर टैप करना है, फोटो आपका incoming calls के background में सेट हो जाएगा, ठीक है। आपको ओके पर टैप करना है, फोटो अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। आपको बैक जाना है। तो दोस्तों इस तरह आप incoming calls के background में फोटो को सेट कर सकते हो, ठीक है। जब भी आपके पास Incoming Call आएगा background में आपको फोटो दिखेगा। इसके बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा चेंज कॉल बटन स्टाइल, आपको इस पर टैप करना है। यहां पर आपको काफी सारे बटन स्टाइल मिलेंगे, ठीक है, आपको काफी सारे बटन स्टाइल मिलेंगे। जो भी बटन स्टाइल आपको पसंद आए आप उसको incoming calls पर सेट कर सकते हो, ठीक है। जैसे अभी आप देख सकते हो आईफोन का बटन स्टाइल सेट है। जब भी हमारे पास Incoming Call आएगा आईफोन का बटन स्टाइल शो होगा। हम इस तरह स्लाइड करके अपने कॉल्स को रिसीव कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर और भी काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको यहां पर एक काफी इंपॉर्टेंट ऑप्शन मिलेगा Call announcer का, ठीक है। आपको इस पर टैप करना है, आप यहां से Call announcer को इनेबल कर सकते हो, ठीक है। आपके पास Incoming Call आएगा, आपका फोन नाम लेकर आपको बताएगा। दोस्तों आपको यहां पर कुछ सेटअप करना होगा, ठीक है। आपको स्पीक कॉलर नेम को इनेबल कर देना है, ठीक है। इसको इनेबल करने के बाद आपको यहां पर कस्टमाइजेशन के काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। अननोन नंबर्स को आप अगर अनाउंस करवाना चाहते हो तो आप इसको भी इनेबल कर सकते हो। वाइब्रेशन के टाइम पर अगर आप अनाउंस करवाना चाहते हो तो आप इसको भी इनेबल कर सकते हो। साइलेंट मोड में अगर आप अनाउंस करवाना चाहते हो तो आप इसको भी ऑन कर सकते हो। आप कितनी बार अनाउंस करवाना चाहते हो आपको इस पर टैप करना है, आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हो, ठीक है। जैसे हम 3 बार कर देते हैं।
अब दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डिले बिटवीन अनाउंसमेंट, कितने कितने टाइम के बाद अनाउंस होना चाहिए। तो दोस्तों आप इसको भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा, किस लैंग्वेज में, किस भाषा में अनाउंस होना चाहिए, तो आपको इस पर टैप करना है। दोस्तों आपको हिंदी सेलेक्ट करना है, ठीक है, आपको हिंदी सेलेक्ट करना है। आपको यहाँ पर काफ़ी सारे लैंग्वेज मिलेंगे, आपको हिंदी सेलेक्ट करना है, ठीक है। आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको हिंदी इंडिया का ऑप्शन मिलेगा, इसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, ठीक है। आपको से आफ्टर पर टैप कर रहे हैं, से बिफोर पर टैप नहीं कर रहे हैं, आपको से आफ्टर पर टैप करना है। यहाँ पर आपको डालना है जी का कॉल आ रहा है, ठीक है, जी का कॉल आ रहा है, ठीक है। और जो नाम है ये कॉन्टैक्ट से उठा लेगा, आगे ये बोलकर आपको बताएगा, ठीक है। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आपको टेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। आप यहां से चेक भी कर सकते हो कि जब आपके पास कॉल आएगा ये क्या बोलकर आपको बताएगा, ठीक है। जैसे मान लो हम नाम डाल देते हैं अमित, अमित नाम से कॉलर है, ठीक है, तो हमने अमित डाल दिया, ठीक है। अब आप टेस्ट भी कर सकते हो, आपको टेस्ट पर टैप करना है।
अमित जी का कॉल आ रहा है।
दोस्तों आप यहां पर सुन सकते हो।
अमित जी का कॉल आ रहा है। अमित जी का कॉल आ रहा है।
तो दोस्तों जब भी आपके पास Incoming call आएगा, ठीक है, ये इस तरह नाम लेकर आपको बताएगा। आपको सेव पर टैप करना है, ये जो सेटिंग है ये सेव हो जाएगा। ओके, अब आपको बैक जाना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर एक काफी इंपॉर्टेंट ऑप्शन मिलेगा फेक कॉल का। ओके, आप अपने ही नंबर पर, अपने ही फोन पर खुद से एक फेक कॉल कर सकते हो, ठीक है। आपको इस पर टैप करना है, आपको कॉलर इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, रिंगटोन का मिलेगा, शेड्यूल कॉल, ठीक है। आपको कॉलर इन्फो पर टैप करना है, किस नाम से, किस नंबर से आपके पास कॉल आना चाहिए, आप यहां पर खुद से डाल सकते हो। जैसे मान लो कि हम डाल देते हैं अमित, ठीक है, अमित डाल देते हैं, तो हमने अमित डाल दिया, ठीक है। आप नंबर भी कुछ भी डाल सकते हो, नंबर भी अपने हिसाब से डाल सकते हो, ठीक है। आप कोई भी नंबर डाल सकते हो। इसके बाद आपको इसको सेव करना है। अब आपको बैक जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप अपने हिसाब का रिंगटोन भी सेट कर सकते हो। शेड्यूल कॉल, इस पर आपको टैप करना है, कितने सेकंड कितने मिनट बाद आपके पास कॉल आना चाहिए, आप इसको भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। जैसे मान लो कि 10 सेकंड बाद मेरे पास फेक कॉल आना चाहिए, तो 10 सेकंड पर ये टिक है, शेड्यूल पर हम टैप करते हैं। अब आप देखोगे 10 सेकंड बाद मेरे पास एक फेक कॉल आ जाएगा, ठीक है, अमित नाम से एक फेक कॉल आ जाएगा। 10 सेकंड वेट करते हैं।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो 10 सेकंड बाद हमारे पास फेक कॉल आ चुका है, ठीक है। नंबर आप देख सकते हो, नाम देख सकते हो, background में जो फोटो हमने सेट किया था वो फोटो शो रहा है। और दोस्तों जो बटन स्टाइल है आईफोन का शो रहा है, आप इस तरह स्लाइड करके अपने कॉल्स को रिसीव कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से incoming calls को पूरी तरह से कस्टमाइज कर सकते हो, ठीक है। पूरी तरह incoming calls को कस्टमाइज कर सकते हो। incoming calls के background में अपना फोटो सेट कर सकते हो, वॉलपेपर सेट कर सकते हो, बटन स्टाइल को चेंज कर सकते हो, Call announcer को इनेबल कर सकते हो, आईफोन के डायलर को आप एंड्रॉयड फ़ोन में यूज कर सकते हो। ओके, जो भी देखेगा एक बार जरूर चौंक जाएगा कि यार भाई कैसे आपने इतना ज़्यादा कस्टमाइजेशन किया है। ओके, तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।